पढ़ाई करने के लिए आपको आशिक बनना पड़ेगा। आप पढ़ाई कर रहे हैं, आप किताब पढ़ रहे हैं, तो उस किताब का आशिक बनना पड़ेगा। आप प्यार करने वाले को देखे होंगे, यदि वो एक दूसरे से प्यार करते हैं, अगर वो एक दूसरे के आशिक हैं, तो वो किन्हीं की बात नहीं समझते। आप उन्हें लाख समझा दो, प्यार करना गलत है, प्यार मत करो, ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी, है ना। आप उसे मना करते रहो कि प्यार आप मत करो, चाहे उसे समझाने वाला कोई विद्वान ही क्यों ना हो, लेकिन अगर वो असल में प्यार करते हैं, असल में एक दूसरे के आशिक हैं, तो वो आपकी बात कभी नहीं मानेंगे। आशिक हैं, दीवाना है। जो आशिक और दीवाना होता है वो किसी की बात नहीं मानता, वो स्ट्रांग है, अपने आप को वो पावरफुल है। जो कमज़ोर होते हैं वो दूसरे की बात बड़ा जल्द ही मान लेते हैं और ट्रैक चेंज कर लेते हैं। तो आपको भी स्ट्रांग बनना पड़ेगा, मजबूत बनना पड़ेगा। आप पढ़ाई कर रहे हैं और अगर आपको कोई आकर समझाना शुरू कर दे, पढ़ाई मत करो, आपसे नहीं होगा, आप नहीं कर सकते, आप जॉब नहीं ले सकते, आप कमज़ोर हैं, बहुत सारी बातें निगेटिव, आप तुरंत निगेटिव हो जाते हैं। आप आशिक नहीं हैं, आप किताब के आशिक नहीं हैं, पढ़ाई के लिए आशिक नहीं हैं, आपको आशिक बनना पड़ेगा। जैसे कि दो प्यार करते हैं, एक दूसरे के आशिक हैं, किसी की बात नहीं सुनेंगे अगर वो प्यार करते हैं तो। उसी प्रकार अगर आप पढ़ाई से प्यार करते हैं तो आप किसी की बात नहीं मानेंगे, और अगर आप किसी की बात नहीं मान रहे हैं तो आप यानी सच में पढ़ाई से प्यार कर रहे हैं, वही असली प्यार है, और तभी आप सक्सेसफुल बन सकते हैं। तो सक्सेसफुल होने के लिए आपको पढ़ाई के लिए आशिक बनना पड़ेगा।